Kirchhoff's law को इसे एक एग्जांपल से समझते हैं। ये हमारे पास में क्लोज लूप है, एक सर्किट हमारे पास में, और इसके अंदर हमारे पास में पांच पोटेंशियल डिफरेंसेस या सोर्सेज या सेल है हमारे पास में। पोटेंशियल एलिमेंट्स तो बहुत सारे हैं, ये R one, R two, R three, R four, R five, इनके अक्रॉस भी पोटेंशियल डिफरेंस है। तो यहाँ पे हमारे पास में कितने सेल है? पांच, V one, V two, V three, V four, V five. और कितने रेजिस्टेंस है? पांच ही रेजिस्टेंस है हमारे पास में, R one, R two, R three, R four और आर फाइव। तो अब हम देखते हैं यहाँ पे, जैसे कि इसमें करंट की डायरेक्शन के बारे में अगर हम बात करें तो इसमें करंट की डायरेक्शन हम लेते हैं ये इस तरीके से, करंट इस डायरेक्शन में इसमें फ्लो हो रहा है एंटी क्लॉकवाइज ऐसे। तो according to Kirchhoff's law, the algebraic sum of all the potential differences along a closed loop in a circuit is zero. तो जैसे हम स्टार्ट कर दें कि जैसे हम इसका नाम दे देते हैं यहाँ पे सर्किट का, ये हमारे पास में इसका पॉइंट है ए, ये बी, ये सी और ये डी। तो अब हम ए से स्टार्ट करते हैं, तो इसमें से करंट फ्लो हो रहा है, मान लो I one, I current flow हो रहा है इसके अंदर। तो I current flow हो रहा है तो यहाँ पे इसके अक्रॉस, तो जब भी हमारे पास में कोई रेजिस्टेंस आएगा, रेजिस्टेंस के अंदर करंट फ्लो होता है इस टाइप से, इधर करंट जा रहा है, ये पॉइंट हमारे पास में ए है, ये पॉइंट हमारे पास में बी है। तो वी ए का जो पोटेंशियल है वो हमेशा ग्रेटर होगा किससे? वी बी से। जब ये इसका पोटेंशियल ज्यादा है, इसका पोटेंशियल कम है, तभी तो करंट इसमें फ्लो हो रहा है, higher potential to lower potential. तो वी ए का जो पोटेंशियल है वो वी बी के पोटेंशियल से ज्यादा है। अब हमें इनका पोटेंशियल डिफरेंस कैलकुलेट करना है, तो पोटेंशियल डिफरेंस हम कैलकुलेट करेंगे इनके बीच का, कैसे? V B minus V A. तो हमें मालूम था कि वी ए तो बड़ा है, वी बी छोटा है, तो इसका पोटेंशियल डिफरेंस कैसा आएगा हमारे पास में? नेगेटिव। अगर हम ऐसे जा रहे होते और करंट की डायरेक्शन ये है और हमें इसको अगर ऐसे क्लॉकवाइज कैलकुलेट कर रहे होते तब हम इसको पॉजिटिव लेते, क्योंकि उस टाइम पे इसका पोटेंशियल ज्यादा होता है और इसका कम होता, तो ज्यादा में से कम को सब्ट्रैक्ट करते। जब कब? जब हम करंट की डायरेक्शन के अपोजिट में कैलकुलेट कर रहे होते। इसमें ध्यान रखना कि जब भी हम किसी सर्किट के अंदर बात करेंगे तो हम एक फिक्स डायरेक्शन में बात करेंगे, ऐसा नहीं कि आधे सर्किट में तो हम क्लॉकवाइज जा रहे हैं, आधे में हम एंटी क्लॉकवाइज जा रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। या तो क्लॉकवाइज चलना है या फिर एंटी क्लॉकवाइज चलना है। और अगर हम बात करें कि यहाँ पे अगर हमारे पास में बैटरी है, ठीक है, तो उस कंडीशन में इसका पोटेंशियल वीबी का पोटेंशियल क्या होगा? ज्यादा होगा बी पॉइंट का, और वीए का पोटेंशियल क्या होगा? कम होगा, तभी तो इधर से करंट इधर जा रहा है, इसमें करंट आ रहा है, इसका नेगेटिव पोटेंशियल, इसका पॉजिटिव पोटेंशियल है। उस कंडीशन में इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी? पॉजिटिव आ जाएगी। तो जहां जहां हमारे पास में बैटरी है वहां पे हमें उसकी वैल्यू पॉजिटिव लेनी है, और जहां पे बैटरी नहीं है वहां पे उसकी वैल्यू हमें नेगेटिव लेनी है। तो यहाँ पे हम बात करें तो यहाँ पे हमारे पास में जैसे कि हम ए पॉइंट से चल रहे हैं तो हमारे पास में करंट कितना फ्लो हो रहा है इसमें? आई।
और रेजिस्टेंस आर फाइव, तो इसकी वैल्यू नेगेटिव, ठीक है, क्योंकि हम कैसे जा रहे हैं, हम जा रहे हैं ऐसे एंटी क्लॉकवाइज। आगे जाएंगे तो हमारे पास में जो सोर्स है वो है V five plus V five, फिर माइनस आई आर फोर। अब यहाँ पे जो बैटरी हमारे पास में लगी हुई है वो उसकी जो पोलैरिटी है वो अपोजिट है। ये नेगेटिव वाला तो इस साइड में होना चाहिए था और पॉजिटिव वाला इधर होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे अपोजिट लगी हुई है, तो इसका जो पोटेंशियल होगा वो हमारे पास में नेगेटिव होगा। तो इसको हम क्या लेंगे यहाँ पे, माइनस वी फोर, क्योंकि इसकी पोलैरिटी कैसी है, इसकी पोलैरिटी अपोजिट है, ठीक है, वो अपोज कर रही है करंट के फ्लो का, रेजिस्टेंस भी अपोज करता है, तो अपोज करता है इसलिए हम उसकी वैल्यू नेगेटिव लेते हैं। आगे क्या है, माइनस आई आर थ्री। अब जो हमारे पास में जो वी थ्री है इसकी भी पोलैरिटी अपोजिट है, ठीक है, हम जब करंट इधर फ्लो हो रहा है तो ये वाली डायरेक्शन इधर होनी चाहिए, ये इधर आनी चाहिए, तो इसको भी हम क्या लेंगे, इसको भी माइनस लेंगे, तो माइनस वी थ्री, उसके बाद में माइनस आई आर टू, ये जो है ये भी अपोजिट है, इसकी पोलैरिटी भी, तो minus V two minus I R one. और अब जो हमारे पास में वी वन है इसकी पोलैरिटी भी कैसी है, सही है, तो इसको भी हम क्या लेंगे, वी वन, ठीक है, जिधर करंट की डायरेक्शन है उधर ही ये करंट फ्लो करवा रही है, ठीक है। तो इन सब का जो सम है, the algebraic sum of all the potential differences along a closed loop in a circuit is zero. तो ये किसके इक्वल है, जीरो के इक्वल है, ठीक है। इन सब का जो सम करेंगे तो आंसर क्या आएगा, जीरो। या दूसरे लैंग्वेज में हम इसको बोलें तो हम ये बोल सकते हैं कि हमारे पास में V five plus V one minus V two minus V three minus V four is equals to I R one plus I R two plus I R three plus I R four plus I R five, ये हो जाता है। अब ये क्या है हमारे पास में, ये इसका नेट ई एम एफ। तो इसका जो नेट ई एम एफ है वो किसके इक्वल है, वो है sum of product of current and resistance, ठीक है। वो इसका जो ई एम एफ है वो किसके इक्वल रहता है, इसके जो नेट ई एम एफ है वो इसके sum of product of current and resistance. यही हमारा किरचॉफ्स का सेकंड लॉ है और ये एक क्लोज लूप में एप्लीकेबल होता है। ये बहुत सारे कॉम्प्लिकेटेड सर्किट्स के अंदर हम इसको यूज कर सकते हैं। ये सर्किट ऐसा ही नहीं है, ये सर्किट और भी बड़ा हो सकता है, और भी कॉम्प्लिकेटेड सर्किट हो सकता है ये हमारे पास में, जैसे कि ये सर्किट आगे भी हो सकता है, इधर भी हो सकता है, इधर भी हो सकता है, इस टाइप से, ठीक है, और भी कॉम्प्लिकेटेड सर्किट बन सकता है ये, इस टाइप से। तो ये यहाँ से भी हो सकता है इस टाइप से। तो ये इसकी बहुत सारी ब्रांचें हो सकती हैं हमारे पास में, ठीक है। तो ये किसी एक बहुत बड़े सर्किट का ये केवल एक पार्ट है, और ऐसे हम किसी भी छोटे से पार्ट को लेकर के उसकी ब्रांच में कितना करंट है वो सब चीज़ें हम कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये था Kirchhoff's second law. इसके अंदर जो क्यूब वाले जो क्वेश्चंस हैं वो हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर देखेंगे।